नमस्कार में उरीनो ग्रवाल, आप देख रहा है SKP Lime News, धार जीले के कुक्ची में सराफा बजार में चॉक्सी जोलर्स के नकाब पो शातिर बदमाशों ने दुकान पर चलाई गोलिया, हवाई फायर कर डराने की कोशेश की दो फायर जोलरी की दुकान के काच पर लगे, द के मुँ पर नकाब बंदा है, 37 बदमाशों जेलर्स की दुकान को निशाना बनाने की कोशेश किये, कुक्ची पुलिस CCTV फुटेज देखकर बदमाशों को पहचाने की कोशेश कर रही है, वही धार ASP आदित्ति पताप सिंग ने का है कि चोक्सी जेलर्स की दुकान के बाहर दो लड़के जो कि मोटर साइकिल पर आये थे, उनके द्वारा बाहर से फायर किया गया, उसके पश्चात्वे भाग निकले है, पुलिस ने मामला पंजी बद्द कर लिया है, जाज की जा रही है, CCTV फुटेजों को खंगाला जा रहा है, अभी फिलाल किसी को भी कोई चोट लगने की सुचना प्रात्त नहीं हुई है, काच पर गोली लगने से एक कस्टमर को काच लगने से चोट आई है, बहार से गोली मारी गई है, तो लगता है संभवता कोई पुरानी रंजी शो, पुलिस इंवेस्टिगेट कर रही है, देखें खबर SKP Live News पर लेग ने टोपा पेना हुआ है, दुभी ने धमुझा बने है, अच्छे अच्छेश का टाइम रहा होगा, अब लोग हमारे व्यापार मस थे, शोरूं के ग्रागी की भीड़ थी, मैं मेरे एक सोफे पे फीट के सारे बेठा हुआ था, मोबाल से बात करा था, तभी मुझे आवा जाई तो फाइरिंग के आवा जाई, तो फाइरिंग के आवा सुनके बाहर देख लेका था, दो लड़के पाइक से नहीं खड़े थे, डाड़ी करके, दोनों यंग तीस साल के असपास के एज रही होते, दोनों के चेहरे कुमू से डखे हुए थे, सियायत आपको मे काइड लोग बेटे तो इसमें दो तीन गवागों को कांच के तुपड़े लागा लगा है काइड से कावर था भाद उनों किसे को पड़े हैंगे अगर ग्लास नही होते है शायद को बड़ा निक्सान है साहिज को जब अगटना कट शकती कि अब पर सुटरा हुए मैं रा दुकान के भार दोलर के आये और एक मुट साइकल पे और उनके दोरा बहार से फायर किया गया और फिरसके वाद भाग गया उसमें अभी पुलिस ने पुलिस मामला पंजीबत करके इन्मेस्टिकेशन कर रही है सर इसमें किसी को लगी है गोली और CCTV वगरा में कुछ मिला इसमें CCTV फुटेज को खंगाला जा रहा है अभी फिलाल चोट की कोई सूचना नहीं है परन्तु कांच पे गोली लगने से कुछ हो एक लोगों को एक कस्टमर को ऐसा बता रहे हैं कि थोड़ी चोट आई है कांच से आपसी विवाद है या क्या मांत है देखें क्योंकि बहार से गोली मारी गई है तो इसमें हो सकता है कि समवता पुरानी रंजिशो परन्तु भी पुलिस इंवेस्टिगेट कर रही है